आप लोग एक कहनी सुनो के आप लोग बड़ी आगानी नहीं भीट दे मेरा कुछ दिन पहले एक दोस्ट पिमार पड़ा रात दो बजए अस्पताल के भार था वो गड़ा बहुत मारा मारी थी वो बिस्तर के लिए लड़ा अड्मिट वो हो गया दवाईख आगे सो गया डॉक्टर ने बोला रेमिडिय सिवीर चाहिए पामसी में अविलिबल नहीं है आप किसी और को कहिए हर जगा सबने कॉल किया फाइल ली एक बंदे के बास था उसने इंजेक्शन हमें दिया मैंने पूचा भाई कितने पैसे वे इंजेक्शन के पदे क्या बोला हो कहता यसी बात कर रहे हो आप उपर से देख रहे हैं सब का बाग आज आपको मेरी मदद चाहिए कल शायद मुझे चाहिए होगी अब आप कर देना मेरे ली कुशिश ये बात सुनकर मेरी आखे ना उन्हें तो इंसानियत वापस करती तो कहीं पीखोंगे फिर दो दिन बाद मेरे दोसको ऑक्सिजन लेवल डॉप हो नब्बे पिथा ऑक्सीमेटर अब वो साट पर आकर खाण डॉक्टर बोला अला थोड़ी नासाज है पोशिश करी आप सर ऑक्सिजन सेलिंडर की सक जरू बहुत खुप्सूरा था मेरी आखे तो तब भराई जब मेरी एक दोहर पे लोगोंने मदद की लाइने लगे अब अपना दोस हस्पतान से घर आ चुका है और गोवेट को हरा चुका है आप सब का भारी है कहता है आप लोग बहुत भारी है लास बट मॉत दुलीस्ट शु The moral of the story is कि आज मेरे दोस जैसे हजारों हैं क्योंकि मदद करने वालों की गिंती लाखों में हैं कहा था ना बढ़िया गानी सुनों कुछ